नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
मंगलवार को महापौर दयाशंकर तिवारी ने पूर्व मुख्यमंत्री और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस की निधि से वार्ड 17 में बने वीरांगुला केंद्र का उद्घाटन किया। साथ ही गुजरवाड़ी में महापौर कोष के तहत क्षेत्र के सौंदर्यीकरण कार्यों का भी महापौर ने भूमि पूजन किया। इस अवसर पर वार्ड 17 के नगर सेवक प्रमोद चिखले, प्रकाश मोरे, रविंद्र कुंभलकर, प्रवीण भगत, राजू जाधव, राकेश भोयर, देशकर, संदीप माने, अरुण गाड़गे, राजू डेकाटे, नरेंद्र गौतम, मिथुन भोंदले, नीरजा पाटिल, संध्या आसोले, अनिता शर्मा, सावंत, मेघा शिंदे, साधना सेलोकर आदि पदाधिकारीगण तथा स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। नेहरू नगर जोन के वार्ड 26 के नागरिकों के स्वास्थ्य समस्याओं को ध्यान में रखते हुए इस क्षेत्र में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एसटीपी लगाना अत्यंत आवश्यक हो गया है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने क्षेत्र की आबादी को मद्देनजर रखते हुए Nagpur महानगर पालिका द्वारा Nagpur सुधार प्रन्यास को 5 एकड़ भूमि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए उपलब्ध कराने के निर्देश दिए। वार्ड 26 में समस्याओं के मद्देनजर स्थानीय नगर सेवक एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम के आग्रह पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने मंगलवार को मनपा और Nagpur सुधार प्रन्यास के अधिकारियों की एक बैठक बुलाई। महापौर सभागृह में हुई इस बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी, पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े, उप महापौर मनीषा धावड़े, नगर सेवक एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम, Nagpur सुधार प्रन्यास के मुख्य अभियंता एस एन चिमुरकर, मनपा उपायुक्त विजय हुमने, कार्यकारी अभियंता श्वेता बनर्जी, उप अभियंता राजेश दुपारे आदि उपस्थित थे। शुरुआत में पार्षद एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम ने महापौर को वार्ड 26 की समस्याओं से अवगत कराया। वार्ड 26 की आबादी 5000 से अधिक है। इस क्षेत्र के सीवेज का उपचार और निर्वहन करने की आवश्यकता है। उन्होंने बताया कि इस उद्देश्य के लिए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट स्थापित करने के संबंध में प्रशासन को पत्र भेजा गया है। Nagpur के स्वच्छ और सुंदर शहर की छवि को बरकरार रखने के लिए लाड़ पागे कमेटी की सिफारिश के अनुसार लगातार शहर की स्वच्छता के लिए सेवा करने वाले 92 सफाई कर्मचारियों के उत्तराधिकारियों को स्थायी नियुक्ति पत्र प्रदान किया गया। मंगलवार को महापौर दयाशंकर तिवारी ने महापौर कार्यालय में 10 उत्तराधिकारियों को स्थायी नियुक्ति पत्र दिए। अन्य सफाई कर्मियों को संबंधित अंचल कार्यालय की ओर से स्थायी नियुक्ति पत्र प्रदान किया गया है। महापौर कक्ष में सादगी से आयोजित किए गए इस नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम में उप महापौर मनीषा धावड़े, स्थायी समिति सभापति प्रकाश भोयर, स्वास्थ्य समिति सभापति महेश संजय महाजन, वरिष्ठ नगर सेवक संदीप जाधव, प्रभाग 19 के नगर सेवक धर्मपाल मेश्राम, लाड़ पागे समिति के किशोर मुटघरे, सहायक अधीक्षक रमेश लोखंडे, सतीश डागोर, अजय हाथीबेड़ आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि लाड़ पागे कमेटी के सिफारिशों पर NAGPUR महानगर पालिका द्वारा बयानबे पात्र उत्तराधिकारियों को स्थायी नियुक्ति पत्र दिए गए हैं। महापौर ने उम्मीद जताई कि NAGPUR शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने में यह नवनियुक्त कर्मचारी भी अपने परिजनों की तरह अच्छा काम करेंगे और स्वच्छ सर्वेक्षण में NAGPUR शहर का रैंक बढ़ाने में मददगार साबित होंगे। मां नर्मदा जयंती के अवसर पर रविनगर स्थित दादा धाम में अनेक कार्यक्रम हुए। दादा धाम में स्थापित मां नर्मदा की रजत प्रतिमा के दर्शन पूजन के लिए अनेक श्रद्धालुगण पहुंचे। प्रातःकालीन सत्र में पूजन, हवन और भजन के पश्चात सायंकालीन सत्र में नाम संकीर्तन, गुरु उद्बोधन और आरती हुई। दादा धाम की महिला भक्तों द्वारा नर्मदाष्टक पर गरबा प्रस्तुत किया गया। अपने उद्बोधन में गुरुमाता कविता ताई जी ने भक्तों को नर्मदा उपासना की महिमा बताते हुए कहा कि मां नर्मदा नित्य दर्शनीय है। उनके केवल एक बार वार्षिक या अर्धवार्षिक दर्शन से फलश्रुति प्राप्त नहीं होती। प्रतिदिन दर्शन, स्तोत्र, पाठ आदि कर्म करने से ही दर्शन का वास्तविक लाभ प्राप्त हो सकता है। इससे अध्यात्म मार्ग के द्वार भी खुल जाते हैं। अंत में महाआरती के उपरांत भक्तों ने महाप्रसाद ग्रहण किया। महिमा महिला urban credit cooperative society Rani Durgavati Chowk Nagpur की ओर से विश्व गायिका सुर कोकिला स्वर्गीय लता मंगेशकर को आत्मशांति के लिए भावपूर्ण श्रद्धांजलि दी गई। इस कार्यक्रम में कांग्रेस नेता रवि पवनीकर, भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी के अध्यक्ष भास्कर पराते, राजेश धापोड़कर, सुधाकर सोनकुसरे, भूषण ढोले, चंदू ठाकुर, सुमित धापोड़कर, इमरान अली, शैलेश उज्जैनकर, संजय नंदनकर, किरण निखारे, प्रतीक्षा उमरेडकर, दुर्गा धापोड़कर आदि मान्यवर उपस्थित थे। श्री दिगंबर जैन युवक मंडल सैतवाल एवं महिला शाखा द्वारा आयोजित सुमंगल वेबसाइट का लोकार्पण समारोह रामचंद्र मठ हनुमान मंदिर शिरडी नगर में किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से जैन एम्पावरमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष अभिनंदन पलसापुरे, पार्श्व प्रभु दिगंबर सैतवाल जैन मंदिर इतवारी के अध्यक्ष दिलीप शिवणकर, दिगंबर जैन युवक मंडल के पूर्व सचिव डॉक्टर नरेंद्र भूसारी, पुलक जन चेतना मंच के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष मनोज बंड, मंडल के अध्यक्ष विनय सावलकर एवं महिला शाखा की कार्यवाह माया सावलकर उपस्थित थे। अभिनंदन पलसापुरे ने कहा कि आजकल के व्यस्त जीवन शैली में प्रौद्योगिकी का सही ढंग से आप उपयोग कर सकते हो। इसके माध्यम से वेबसाइट का समाज को किस ढंग से लाभ होगा एवं इसकी उपयोगिता के बारे में उन्होंने अवगत कराया। डॉक्टर नरेंद्र भूसारी ने कहा कि विवाह पद्धति के लिए उपयुक्त इस वेबसाइट का लाभ युवक युवती एवं उनके पालकों को अवश्य होगा। इस वेबसाइट के माध्यम से वे अपने लिए अनुरूप जीवन साथी का चयन कर सकते हैं। उन्होंने स्वयं इस वेबसाइट के लोकार्पण के लिए काफ़ी परिश्रम किया है। मनोज बंड ने कहा कि इस वेबसाइट के माध्यम से देश व विदेश में जुड़े युवक युवतियों की चयन प्रक्रिया आसान हो जाएगी। इस कार्य के लिए उन्होंने संस्था को शुभकामनाएं दी।
बड़े संघर्ष, परिश्रम एवं लगन से मैंने सीआईएसएफ जैसी राष्ट्र सेवा के प्रति समर्पित संस्था में देश के प्रति कुछ कर गुजरने की सोच के साथ नौकरी प्रारंभ की। मैं जिस समाज से हूँ वहाँ किसी युवती के लिए ऐसा करना आसान नहीं होता, किंतु मेरे पिताश्री एवं समस्त परिजनों ने मुझे हर तरह से सहयोग दिया और मैं लगातार सफल होती रही। विवाह के बाद मेरी ससुराल और मायके के संयुक्त अपनत्व और प्यार ने मुझमें नई ऊर्जा भर दी और इस तरह मैंने यूपीएससी की परीक्षा उत्तीर्ण की। इस आशय के विचार मोहिनी बिसावा उबाले ने व्यक्त किए। उन्हें दाधीच समाज NAGPUR की ओर से विभिन्न क्षेत्रों में उपलब्धि के लिए सम्मानित किया गया है। दाधीच समाज NAGPUR, दाधीच महिला मंडल NAGPUR, समर्पण सेवा समिति, राजस्थानी ब्रह्म समाज, विप्र फाउंडेशन, पंडित बच्छराज व्यास स्मृति प्रतिष्ठान, स्वर्गीय बाबूलाल टक्कामोरे स्मृति प्रतिष्ठान, परशुराम सर्वभाषीय ब्राह्मण संघ की ओर से भी उनका सम्मान किया गया। दाधीच समाज NAGPUR के अध्यक्ष डॉक्टर महेश तिवारी ने दाधीच समाज के कार्यों की जानकारी देते हुए मोहिनी का परिचय देते हुए उनकी और घनश्याम बिसावा की भरपूर प्रशंसा की। जेपी शर्मा ने भी महिलाओं के कार्य व नई सोच के प्रति बदलते नजरिए पर प्रकाश डाला। क्वेटा कॉलोनी में भारत रत्न स्वर्गीय लता मंगेशकर को पुष्प अर्पण कर श्रद्धांजलि दी गई। सुर साम्राज्ञी लता दीदी का निधन कला जगत के साथ साथ पूरे देश के लिए एक अपूरणीय क्षति है। इस अवसर पर बबलू आचार्य, नितिन नखाते, सचिन करारे, अनिल जैन, नितेश जैन, आसिफ पठान, राहुल लाड़के, शैलेश नेताम, राजेंद्र अडिकने, आदम जावेद, यूसुफ भाई आदि मान्यवर उपस्थित थे। लोकमान्य तिलक जनकल्याण शिक्षण संस्थान द्वारा संचालित प्रियदर्शनी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की ओर से आयोजित प्रियदर्शनी जेएल चैंपियंस ट्रॉफी में महिला क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन मैच प्रियदर्शनी कैंपस के केंद्रीय मैदान में आयोजित किया गया। इस अवसर पर मैच के उद्घाटन में मुख्य अतिथि संचालक डॉक्टर विवेक नानोटी, डॉक्टर विजय दातारकर, प्राचार्य डॉक्टर श्रीकृष्ण ढाले, प्राचार्य डॉक्टर अभय शेंडे, उपप्राचार्य doctor G M Asutkar, professor Manoj Ambadkar, doctor Raut, doctor Tiwari आदि उपस्थित थे। मैच का टॉस पीसीई पायनियर ने जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया। पीसीई पायोनियर की ओर से भारती और वैशाली की शानदार ओपनिंग साझेदारी रही। इसके चलते पीसीई पायोनियर टीम ने निर्धारित ओवर में बिना विकेट खोए अड़सठ रन का लक्ष्य प्रतिद्वंदियों के सामने रखा। जवाब में प्रियदर्शनी जेएल की टीम ने भी बेहतरीन बल्लेबाजी की। सलामी बल्लेबाज गायत्री और रश्मि की अच्छी ओपनिंग साझेदारी के कारण यह लक्ष्य प्रियदर्शनी जेएल की टीम ने चार ओवर में ही बिना विकेट खोए हासिल कर लिया। गायत्री ने 45 और रश्मि ने 15 रन बनाए। पीसीई पायोनियर की ओर वैशाली और हर्षा ने अच्छी गेंदबाजी तो की, लेकिन गायत्री और रश्मि की धमाकेदार बल्लेबाजी के सामने यह नाकामी साबित हुई।
मध्य भारत में पहली बार डेंटल इम्प्लांट केयर फाउंडेशन के सहयोग से धंतोली के झामड़ क्लिनिक में Medit I seven hundred intra oral scanner नामक एक अत्याधुनिक डिजिटल उपकरण उपलब्ध कराया गया है। यह कोरोना एवं म्यूकरमाइकोसिस के मरीजों के लिए विशेष रूप से फायदेमंद है। यह उपकरण म्यूकरमाइकोसिस के मरीज के जबड़े की डिजिटल तस्वीर लेकर 24 घंटे के भीतर दांतों का एक नया सेट प्रदान कर सकता है। इस तकनीक से मरीज के जबड़े और दांत को आसानी से ठीक किया जा सकता है, जिससे वह दोबारा सामान्य जीवन जी सकता है। यह स्कैनर इच्छुक मरीजों को स्माइल डिजाइनिंग भी प्रदान कर सकता है। इस स्कैनर से 24 घंटे के अंदर दांतों को बदला जा सकता है। झामड़ क्लिनिक ने डेंटल इम्प्लांट केयर फाउंडेशन के सहयोग से 150 मुफ्त स्कैन प्रदान करने का निर्णय लिया है। झामड़ क्लिनिक में रविवार 30 जनवरी को इंट्रा ओरल स्कैनर स्थापित किया गया। इस अवसर पर Mohit Jhamad, doctor Akanksha Jhamad, Sarla Jhamad, doctor Sunil Gupta, doctor Sachin Gathe, doctor Poonam Hudiya, Ankit Abad, Arpit Abad, Sanjay Chhajed, Tarun Nirban, Ankush Bora, doctor Neetu Dhoot, Subir Dutta समेत कई चिकित्सक एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे।
दत्तवाड़ी शाहू लेआउट स्थित बांके बिहारी मंदिर में वसंत पंचमी के अवसर पर उत्तर भारतीय सभा की ओर से दो दिवसीय निशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया। सुबह शिविर प्रारंभ होने से पहले मंदिर में पूजा व आरती की प्रक्रिया संपन्न हुई। मंदिर परिसर में उपस्थित डॉक्टरों ने नागरिकों को स्वास्थ्य सुरक्षा व कोरोना महामारी से बचाव के दिशा निर्देशों के संदर्भ में जानकारी प्रदान की। उत्तर भारतीय सभा के विदर्भ अध्यक्ष डीपी सिंह, NAGPUR जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला, वाड़ी शहर अध्यक्ष प्रवीण सिंह, उपाध्यक्ष सुष्मित सिंह राजपूत के देखरेख और मार्गदर्शन में स्वास्थ्य जांच शिविर का शुभारंभ हुआ। विविध क्षेत्र के कुशल चिकित्सक doctor Brijesh Mishra, Rajesh Rawande, doctor Ankit Phulsunge, doctor Dolly Taware ने बड़ी संख्या में उपस्थित मरीजों और नागरिकों का स्वास्थ्य परीक्षण, शुगर, बीपी, ईसीजी द्वारा जांच की। दवाइयों के संदर्भ में मरीजों का उचित मार्गदर्शन किया गया। इस अवसर पर उत्तर भारतीय सभा के पदाधिकारी अमरीश दुबे, रजनीश दुबे, पीएस तिवारी, संतोष सिंह, शैलेश शर्मा, दयाशंकर मौर्य, हर्ष सिंह, अंजनी मिश्रा, संध्या सिंह आदि उपस्थित थे। शिविर के पश्चात आयोजकों की ओर से महाप्रसाद का वितरण भी किया गया। इस शिविर का बड़ी संख्या में नागरिकों ने लाभ लिया। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष नाना पटोले, NAGPUR शहर अध्यक्ष व पश्चिम NAGPUR के विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन तथा मध्य ब्लॉक अध्यक्ष मोतीराम मोहाड़ीकर व कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रुपेश लोखंडे के नेतृत्व में डागा हॉस्पिटल में सफाई कर्मचारियों के हक के लिए आंदोलन किया गया। मोहाड़ीकर ने बताया कि सफाई कर्मचारी पिछले पंद्रह साल से डागा हॉस्पिटल में बारह सौ रुपये प्रति महीने से शुरू करते हुए आठ हजार रुपये तनख्वाह के ऊपर वार्ड सफाई का काम करते थे। पिछले दो साल से सफाई कर्मचारी अपनी जान की परवाह किए बिना कोरोना महामारी के दौरान भी कोरोना पेशेंट की सेवाएं करते रहे।
रुपेश लोखंडे ने कहा कि सफाई कर्मचारी अपने घर वालों की परवाह न करते हुए डागा हॉस्पिटल में दिन रात एक करके परिवार से दूर रह के कोरोना मरीजों की देखभाल कर रहे हैं। डागा हॉस्पिटल में वार्ड की साफ सफाई कर रहे हैं, पर आज इन्हीं सफाई कर्मचारी के ऊपर भूखमरी की नौबत आ गई है। मध्य Nagpur युवा नेता मोतीराम मोहाड़ीकर ने आरोप लगाया है कि डागा हॉस्पिटल डीन सीमा पारवेकर व कॉन्ट्रैक्ट ठेकेदार न्यूज वाला सिक्योरिटी फोर्स की मिली भगत से आज सफाई कर्मचारियों के साथ अन्याय और अत्याचार किया जा रहा है। हाल ही में विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के प्रतिनिधि मंडल ने रवि भवन में महाराष्ट्र के ऊर्जा मंत्री तथा Nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत से मुलाकात की और महाराष्ट्र के विदर्भ मराठवाड़ा डी एंड डी क्षेत्रों के उद्योगों को प्रदान किए जा रहे टैरिफ प्रोत्साहन को अचानक बंद करने के संबंध में एक ज्ञापन प्रस्तुत किया। इन पिछड़े क्षेत्रों में उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए उपरोक्त क्षेत्रों में बिजली प्रोत्साहन योजना महाराष्ट्र सरकार द्वारा शुरू की गई थी। इसका मकसद ये था कि मौजूदा उद्योग प्रतिस्पर्धा कर सके और उपरोक्त क्षेत्रों में नए उद्योग आ सके। ये बिजली पैदा करने वाले क्षेत्रों के निवासियों को मुआवजा देने के उद्देश्य से भी अमल में लाया गया था। इन क्षेत्रों की आम जनता काफी हद तक प्रदूषण से पीड़ित है। प्रतिनिधिमंडल ने कहा है कि ये आश्चर्यजनक है कि महावितरण ने विदर्भ क्षेत्र में उपभोक्ताओं को जारी किए गए जनवरी 2022 के महीने के बिजली बिल में विदर्भ मराठवाड़ा प्रोत्साहन योजना का लाभ नहीं दिया गया है, जबकि सरकार के ही नोटिफिकेशन के अनुसार सरकार 2024 तक प्रोत्साहन प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध थी। प्रोत्साहन योजना का क्रियान्वयन चार महीने पीछे चल रहा है, अतः इसे जल्द से जल्द शुरू करने की आवश्यकता है। हाल ही में प्रभाग एक जरीपटका में भाजपा महामंत्री राजेश धनवानी के नेतृत्व में महापौर दयाशंकर तिवारी का सत्कार किया गया। इस अवसर पर प्रभाग के नगर सेवक विक्की कुकरेजा, अध्यक्ष जगदीश वंजानी, महामंत्री विजय तांबे, उत्तर मंडल के उपाध्यक्ष हरीश मुलचंदानी, सुरेंद्र वाघमारे, महेश बठेजा, राम दलवानी, राजेश खत्री, गिरीश मंजानी, दिलीप धनवानी, जय मुलचंदानी, कमल राधवानी, विजय जेसवानी आदि उपस्थित थे। शहर में कोरोना महामारी के प्रभाव को कम करने व नए मामलों को रोकने के मद्देनजर जिलाधिकारी कार्यालय द्वारा समय समय पर विभिन्न दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में रेस्टोरेंट एवं संबंधित प्रतिष्ठानों को रात 10 बजे तक खुले रखने का आदेश दिया गया था। इस संदर्भ में Nagpur रेसिडेंशियल होटल्स एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल ने अध्यक्ष तेजिंदर सिंह रेणु के नेतृत्व में जिलाधिकारी आर विमला से मिलकर मुंबई व पुणे की तरह रेस्टोरेंट एवं संबंधित प्रतिष्ठानों को रात डेढ़ बजे तक खुला रखने की अनुमति देने तथा शादी समारोह में अधिकतम 200 लोगों को अनुमति देने का अनुरोध किया और ज्ञापन सौंपा। Nagpur रेसिडेंशियल होटल्स एसोसिएशन के अध्यक्ष तेजिंदर सिंह रेणु ने कहा कि वर्तमान में कोविड मामलों में आई गिरावट को ध्यान में रखते हुए अब Nagpur में रेस्टोरेंट को 50 प्रतिशत क्षमता के साथ लाइसेंस में दिए गए समय के अनुसार अनुमति दी जानी चाहिए। इसी प्रकार शादी समारोह व सामाजिक कार्यक्रमों में हॉल एवं लॉन की क्षमता के 50 प्रतिशत तक तथा अधिकतम 200 व्यक्तियों की अनुमति दी जानी चाहिए। रेणु ने बताया कि मुंबई व पुणे में अधिक मामलों के बावजूद रेस्टोरेंट को रात डेढ़ बजे तक खुले रखने की अनुमति है। विश्व प्रसिद्ध भारत रत्न स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने अपनी सुमधुर गीतों व अपने व्यवहार से पूरे देश को मंत्रमुग्ध कर दिया। उन्होंने भारत की सभी भाषाओं को अपनी मधुर आवाज दी। लता दीदी की याद में सभी देशवासियों की आंखों में आंसू है। उन्हीं की याद में नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा व सभी सदस्यों ने लता दीदी को याद कर नमन करते हुए आदरांजलि अर्पित की। भगवान से प्रार्थना की कि ऐसे महान विभूति को अपने चरणों में स्थान दे। इस अवसर पर मनोहर लाल आहूजा, विलास त्रिवेदी, अलीम धरती, रमेश शाहू, मिलिंद मनपुरे, ओम प्रकाश चावला, गोपाल मुल्तानी, सागर जरेल, संजय हरडे, निखिल रखेजा आदि की उपस्थिति रही। सदर कार्यालय में वैश्य एकता परिषद महाराष्ट्र की ओर से राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष तथा महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष रामकृष्ण गुप्ता द्वारा जुगल किशोर गुप्ता का शॉल एवं पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। निस्वार्थ समाज सेवा तथा उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्हें ये सम्मान प्रदान किया गया। पचहत्तर वर्षीय जुगल किशोर गुप्ता अनेक धार्मिक तथा सामाजिक संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। उनके जनहित में जारी कार्यों की वजह से अमेरिकी सरकार ने भी उन्हें शान भारत की उपाधि से नवाजा है। अमेरिका से प्रकाशित अखबार हम हिंदुस्तानी में पर्सनैलिटी ऑफ द वीक के कॉलम में उनके बारे में लेख प्रकाशित किया गया है। इस अवसर पर संस्था के पदाधिकारी सर्वश्री राजकुमार गुप्ता, संतोष गुप्ता, नरेश अग्रहरी, प्रवीण कोठारी, नवीन अग्रवाल, माया गुप्ता, संगीता अग्रहरी आदि उपस्थित थे। महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था अंतर्गत Central India Group of Institution Lonara Nagpur परिसर में भारत के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन की जयंती मनाई गई। इस कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्टर एस एम राजन थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन की प्रतिमा पर माल्यार्पण करके कार्यक्रम की शुरुआत की गई। डॉक्टर एस एम राजन ने अपने भाषण में कहा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत में आधुनिक शिक्षा के सबसे बड़े समर्थकों में से एक थे। उन्होंने अपने कार्यकाल में नई दिल्ली में जामिया मिलिया इस्लामिया नाम से एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। लाखों छात्र आज भी वहां से शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। वे देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने। वे एक महान स्वतंत्र सेनानी भी थे जो राष्ट्रपति पद तक पहुंचने में सफल रहे। उनसे प्रेरणा लेकर छात्रों ने अपने भविष्य को उज्जवल बनाना चाहिए और देश तथा समाज के लिए योगदान देना चाहिए। इस आशय के विचार डॉक्टर राजन ने व्यक्त किए। डॉक्टर स्वाति राउत ने अपने भाषण में डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा शिक्षा क्षेत्र में दिए गए योगदान का महत्व बताया तथा उनके जीवन से जुड़ी हुई कई घटनाएं छात्रों से साझा की। इस कार्यक्रम में प्राचार्य डॉक्टर सीमा चिखले, प्राचार्य डॉक्टर यास्मीन सिद्दीकी तथा प्राध्यापक वर्ग व शिक्षकेतर कर्मचारी उपस्थित थे।
भारतीय जनता पार्टी NAGPUR शहर अल्पसंख्यक मोर्चा ने हर मंडल की तरह उत्तर मंडल में भी समाज भवन, टीपू सुल्तान चौक, यशोदा नगर में जरूरतमंदों में कंबल और बच्चों में किताबों का वितरण किया। महाराष्ट्र प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष संजय भिड़े की अध्यक्षता में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में अल्पसंख्यक महाराष्ट्र के अध्यक्ष इजाज देशमुख, महाराष्ट्र प्रदेश महामंत्री आतिक खान, NAGPUR शहर अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख, भाजपा महाराष्ट्र प्रदेश अनुसूचित जाति के महामंत्री व पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने, NAGPUR शहर अल्पसंख्यक मोर्चा के महामंत्री इरशाद हुसैन, राशिद काजी, छोटे साहब खान, संपर्क प्रमुख मोहम्मद रशीद शेख, अल्पसंख्यक मोर्चा के पूर्व राष्ट्रीय सचिव शेख फिरोज, पूर्व नगर सेवक एवं अल्पसंख्यक मोर्चा दक्षिण NAGPUR के अध्यक्ष सफीर रिजवी, NAGPUR शहर भाजपा उपाध्यक्ष मार्टिन मोरेश और महाराष्ट्र प्रदेश अल्पसंख्यक मोर्चा के सचिव असलम खान, हाजी रहीम खान, रमजान अंसारी, सरफराज लीडर शबाना शेख, नजमा बेग, योगेश आमगरे, सुधा राउत आदि कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ-साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।